तो दोस्तों स्वागत है आपका Solution with Abhishek YouTube channel पर, जहां पर हम आपको chapter topic wise current affair provide कर रहे हैं, जिससे कि आपको जीके में हेल्प मिल सके आपके हर कॉम्पिटिटिव टाइप एग्जाम्स में। तो हमारा आज का टॉपिक है यूपीएससी डोज। यूपीएससी में जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आ आ, आ रहे हैं या आने वाले हैं, आ चुके हैं, वो सारे करंट अफेयर्स में लेटेस्ट इसमें इस क्वेश्चन सीरीज़ में लेके आए हैं और रिविजन सीरीज़ में। तो जितने भी यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, चाहे एनडीए हो, चाहे सीडीएस हो, चाहे आईएएस, पीसीएस, जो भी है, आईएफएस, आप जितने भी लोग तैयारी कर रहे हैं यूपीएससी की, सब इस वीडियो को देख सकते हो और आपके लिए मैं गारंटी देता हूं कि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरतमंद निकलेगी। चलिए क्वेश्चन वन से स्टार्ट करते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स विन जो विनिर्माण पर विजन दस्तावेज के दूसरे खंड से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार जो है ये विचार आपको करना है। अब पहला है कि जो <clears throat> इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने India cellular and electronics association के सहयोग से विजन डॉक्यूमेंट जारी किया है। विजन दस्तावेज 2026 तक भारत के 500 बिलियन अमेरिकी डॉलर के इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण बिजली घर में परिवर्तन के लिए विस्तृत लक्ष्य और रोड मैप देता है। वर्तमान में भारत में जो 75 बिलियन अमेरिकी डॉलर के इलेक्ट्रॉनिक्स का निर्माण करता है। ऊपर दिए कथनों में से कौन सा सही है? मैंने आपको ये एग्जाम्पल दिया कि मैं ये कथन अभी पढ़ूंगा, लेकिन अगले क्वेश्चन में मैं आपको 10 सेकंड का टाइम दूंगा और आपको ये क्वेश्चन पढ़ के आंसर बताना है। तो अभी तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर वन एंड थ्री, यानी ऑप्शन नंबर वन, केवल एक और दो, केवल एक और दो ही इसमें से सही है। चलिए इसके बारे में डिटेल फॉर्म में जानते हैं, बाकी आप आगे क्वेश्चन के आंसर बताइएगा, नहीं पता चले तो मैं हूँ और आपको मैं डिटेल फॉर्म भी बताऊँगा। अब ये रोड मैप दो भाग वाले विजन दस्तावेज का दूसरा खंड है, जिसमें पहला शीर्षक भारत के इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यात और जीवीसी में हिस्सेदारी बढ़ाना नवंबर 2021 में जारी किया गया था। अब ये रिपोर्ट विभिन्न उत्पादों के लिए एक वर्ष वार ब्रेकअप और उत्पादन अनुमान प्रदान करती है। भारत के वर्तमान अमेरिकी डॉलर 75 बिलियन में अमेरिकी डॉलर 300 बिलियन इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण पावर हाउस में परिवर्तन का नेतृत्व करेगा। तो ये जो बोल्ड है और ब्लैक है ये इंपॉर्टेंट है। बाकी आप इसका जो पीडीएफ है वो डाउनलोड करके देख सकते हैं या फिर वीडियो को पॉज करके भी आप देख सकते हैं। ये सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ऊपर दो ही थे, तो मैंने इसको बोल्ड कर दिया और ब्लैक कलर से कर रखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। अब जो डोपिंग रोधी है, एड डोपिंग रोधी शोध, ये संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो आपको 10 सेकंड देता हूँ, आप ये कथन पढ़ें और इसका आंसर बताएं। अब ऊपर दिए कथनों में से कौन सा सही है या फिर नहीं है। चलिए बताइए, 10 सेकंड आपको देता हूँ, सिर्फ 10 सेकंड है, उससे ज़्यादा नहीं है। आप आराम से पढ़िए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कर देगी, अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो मैं हूँ आपको समझाने के लिए।
इसमें बस यही पूछा गया है कि जो विश्व व्यापार संगठन द्वारा उचित प्रतिस्पर्धा के साधन के रूप में जो डोपिंग रोधी उपयोगी है, इन्होंने उपयोगी अनुमति दे दी है। तो इसका ऑप्शन नंबर वन ही केवल एक ही सही है इसके एड से रिलेटेड। तो डोपिंग के बारे में जानते हैं। डोपिंग को तब कहा जाता है जब एक देश द्वारा दूसरे देश को माल का निर्यात उस कीमत से कम कीमत पर लिया किया जाता है और आमतौर पर अपने घरेलू बाजार में वसूलता है। यह एक अनुचित व्यापार प्रथा है जिसका अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर विकृत प्रभाव पड़ सकता है। डोपिंग रोधी शुल्क उद्देश्य क्या है? अब ये जो माल की डोपिंग है और उसके व्यापार विकृत प्रभाव से उत्पन्न स्थिति को सुधारने में एक उपाय है। लंबी अवधि में डोपिंग रोधी शुल्क समान वस्तुओं का उत्पादन जो है ये करने वाला घरेलू कंपनियों की एक तरह से अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा को कम कर सकता है और विश्व व्यापार संगठन द्वारा उचित प्रतिस्पर्धा के साधन के रूप में डोपिंग रोधी उपयोग उपयोग की अनुमति है। इसके लिए कथन एक सही है। और जो डोपिंग रोधी शुल्क से संबंधित विश्व व्यापार संगठन के प्रावधान हैं, जो वैधता एक डोपिंग रोधी शुल्क लागू होने की तिथि के में से पाँच साल की अवधि के लिए वैध है, जब तक कि इससे पहले रद्द नहीं किया जाता। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, मैंने आपको आ, समझा दिया, इसलिए कथन नंबर दो गलत हो जाता है। बाकी आप पीडीएफ डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। आपको इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, तो उसका जो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में वीडियो की, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। It's free of cost, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अब इसमें पूछा गया है कि जो 84 जो 84 है इसका नाम है अनुबंध से इस संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है आपको। ये इसराइल और भारत के बीच एक हथियार अनुबंध है। 84 हथियार को एक एकल सैनिक द्वारा संचालित सीमित जो सीमित स्थानों से दागा जा सकता है। तो जो 84 के बारे में है, 84, इसका मैंने अपने सुबह वाले Current Affairs की वीडियो में भी इसका उल्लेख मैंने करा है, उसमें भी इंपॉर्टेंट मार्क करा था मैंने इसे। तो आप हमारे सुबह करंट जो सुबह छः बजे लाइव होते हैं Current Affairs, उस पर भी जुड़ सकते हैं। वो प्लेलिस्ट में ऐड हो जाएगी तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं, ये भी ऐड हो जाती है। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर टू, यानी केवल दूसरा ही कथन सही है। चलिए डिटेल फॉर्म में जानते हैं। भारतीय सशस्त्र बल 84 के नए ग्राहक हैं। इस आदेश में 84 CSAST शामिल है, जिसे अंदर की इमारतें और बंकरों और अन्य शहरी जो परिवेशी जैसे सम्मानित समिति ये जो सीमित स्थानों से दागा जा सकता है। इसका वजन लगभग 9 किलोग्राम है और इसका प्रभावी सीमा 200 मीटर है। इसलिए कथन नंबर दो सही है। बाकी ये भी इंपॉर्टेंट है, आप एक बार खुद पढ़िएगा इसे तो आपको ढंग से समझ में आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पर आगे बढ़ने से पहले जितने भी ये मैं आपको ये रोज़ रोज़ नहीं प्रोवाइड करूँगा, क्योंकि रोज़ रोज़ ये मिलते भी नहीं है। एक दिन में हो सकता है, दो दिन में हो सकता है, तीन दिन में हो सकता है कि गैप आ जाए इस वीडियो में सिर्फ यूपीएससी से रिलेटेड। तो यूपीएससी में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैं सब आपके लिए लाऊंगा, बिल्कुल ऐसे ही फुल डिटेल्स के साथ लाऊंगा जिसको आपको पढ़ना पड़ेगा। और वो आपके पेपर में यूपीएससी जितने भी लोग तैयारी कर रहे हैं या फिर जो भी अन्य एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनमें भी ये क्वेश्चन आ सकते हैं। हालांकि छोटे लेवल पे आएंगे, पर आप पढ़ लेंगे तो आपके लिए ज़्यादा सही रहेगा। तो इसलिए इसको नाम दे रखा है मैंने यूपीएससी स्पेशल डोज। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर।
इस वर्ष की जा रही जो बाघों की जो जनगणना से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। ये पांचवा ऐसा अभ्यास है जिसे किया जा रहा है। बाघों की गणना आखिर जो अखिल भारतीय बाघ है और विशाल शाकाहारी अनुमान का हिस्सा होगा। इस साल के अभ्यास से हाथी और जो गौर सहित बड़े शाकाहारी जीवों के आंकड़े भी सामने हैं। तो ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा सही है या फिर कौन सा सही नहीं है? तो ऑप्शन नंबर वन यानी केवल एक और दो ही सही है। चलिए इसके बारे में डिटेल फॉर्म में जानते हैं। ये राष्ट्रव्यापी गणना का हिस्सा है जो चार साल में एक बार आयोजित किया जाता है और पांचवा ऐसा अभ्यास है जो पहले 2006, 2010, 2014, 2018 में आयोजित किया जा रहा था। अतः कथन नंबर एक सही है। और इस वर्ष की गणना अभ्यास में एम एस टी ये जो एम स्ट्राइप्स है यानी मॉनिटरिंग सिस्टम फॉर टाइगर जो इंटेंसिव प्रोकेशन है ऐप का उपयोग शामिल है। बाघों की गिनती के अलावा ये अभ्यास हाथियों और गौर सहित बड़े शाकाहारी जीवों के आंकड़े में भी पेश करता है, इसलिए कथन नंबर तीन भी सही है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर वन जिसमें लिखा हुआ था कि वन एंड थ्री जो कथन है वो सही है, तो इसलिए इसलिए सही है। बाकी आप इसे डिटेल फॉर्म में एक बार खुद से पढ़िएगा तो आपको ज़्यादा सही रहेगा। जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। केरल बर्ड एटलस के बी ए से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह भारत में अपनी तरह का पहला राज्य स्तरीय पक्षी एटलस है। एटलस बनाने के लिए वास्तविक सर्वेक्षण नागरिक विज्ञान संचालित अभ्यास पर आधारित है। भौगोलिक विस्तार की दृष्टि से यह यकीन दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी एटलस है। अब इनमें से कथन कौन सा सही है? अगर मेरे समझाने के बावजूद भी आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। लाइव चैट में नहीं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि आपका डाउट क्या है। मैं आपका डाउट टेलीग्राम के थ्रू या फिर जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है उसके थ्रू या फिर आ, <clears throat> जो हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी यूपीएससी से रिलेटेड आपके कमेंट पढ़ पढ़ के मैं आपको एक्सप्लेन उसमें भी कर दूंगा। तो आपके लिए दोनों तरफ से एक तरह से सही एक्सप्लेनेशन हो जाएगी। तो केवल एक और तीन ये ऑप्शन नंबर सही है। हालांकि जो जिस तरह से मैं समझा रहा हूँ उस तरह से मुझे नहीं लगता कि आपको कोई भी चीज़ समझ में ना आए, लेकिन फिर भी आती है तो आप पूछ सकते हैं, कोई चिंता वाली बात नहीं है। बर्ड वॉचिंग समुदाय के हज़ार से अधिक स्वयंसेवकों की भागीदारी के साथ एक नागरिक विज्ञान संचालित अभ्यास के रूप से आयोजित करा। अब ये जो वर्ष में साठ दिनों के दो बार आर्द्र जल, जो जुलाई से सितंबर है 2015 और 2020 के बीच में ये मौसम दौरान करा गया, इसलिए कथन नंबर दो सही है। और भौगोलिक सीमा जो है नमूना प्रयास और पच्चीस हज़ार चेकलिस्ट के एकत्रितकरण से प्राप्त जो ये प्रजातियाँ की शामिल करने के मामले हैं, ये यकीनन एशिया का सबसे बड़ा पक्षी एटलस है। तो इसलिए तीन कथन गलत है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो मैंने आपको समझा दिए, बाकी आप एक बार खुद पढ़िए, रिवीजन करिए कि आपका रिवीजन ढंग से हो जाए, और उसमें से जो भी आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट लगता है आप पूछ सकते हैं मुझसे।
कोई डाउट पूछ सकते हैं मुझसे कमेंट बॉक्स में या फिर टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से मैं आपको बता दूंगा। चलिए, एनएफटी अपूर्ण टोकन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एनएफटी एक अद्वितीय अपरिवर्तनीय टोकन है जिसका जो उपयोग संगीत का, कलाकृति यहाँ तक कि ट्वीट और मीम्स जैसी डिजिटल जो परिसंपत्तियों के स्वामित्व को जो साबित है इसलिए किया जा सकता है। या फिर ऑप्शन नंबर टू, सॉरी कथन नंबर दो, एक एनएफटी को दूसरे एनएफटी से बदला जा सकता है। एक एनएफटी एक जो ब्लॉकचेन है इस पर डेटा की एक गैर विनिमय इकाई है। इनमें से सही क्या है आपको ये बताना है। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सॉरी केवल हाँ ऑप्शन नंबर थर्ड, ये जो थर्ड है ऑप्शन नंबर केवल एक और तीन ही सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अपूर्ण टोकन के बारे में जानते हैं। एनएफटी एक अद्वितीय अपि जो अपरिवर्तनीय टोकन है जिसका उपयोग संगीत कलाकृति यहाँ तक कि ट्वीट और मीम्स जैसे डिजिटल पारस्पत्तियों के स्वामित्व को साबित करने के लिए किया जा सकता है, इसलिए कथन नंबर एक सही है। दूसरा, अब जो एनएफटी के लिए बदला जा सकता है क्योंकि अलग अलग है जो इसलिए अद्वितीय है। और तीसरा, एनएफटी लेन देन ब्लॉकचेन पर दर्ज किए जाते हैं जो एक डिजिटल सार्वजनिक खाता नहीं है जिसमें अधिकांश एनएफटी एथेरियम ब्लॉकचेन का हिस्सा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आप जान के होंगे मैं इसके बारे में क्या कहना चाहता हूँ, बाकी आप एक बार खुद पढ़ेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। बार बार मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर बार अगर आप सेल्फ स्टडी करेंगे तो यूपीएससी वाले बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा सही रहता है। अब डब्ल्यू एच ओ द्वारा global research on anti microbial research जो ग्राम है रिपोर्ट जारी करी गई है। अब इसमें से कथनों पर विचार करना है आपको। ग्राम रिपोर्ट के अनुसार एएमआर से जुड़ी मृत्यु दर पश्चिमी उप सहारा अफ्रीका में सबसे अधिक और ऑस्ट्रेलिया में सबसे कम थी। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा या फिर सही है? और मैं बार बार यूपीएससी डोज इसलिए कह रहा हूँ कि यूपीएससी वाले बच्चों के लिए तो है ही स्पेशल डोज, पर इनमें से कुछ आपके पेपर में आ सकता है, जैसे वो जो रेलवे आरआरबी आरआरसी की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, air force Indian coast guard की तैयारी कर रहे हैं, तो और यहाँ तक कि ये बैंकिंग लेवल के भी हैं, तो आप बैंकिंग लेवल के भी Current Affairs यहीं से ले सकते हैं। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी सुबह छः बजे डेली Current Affairs प्रोवाइड करते हैं, आज सुबह की भी अपलोड हो गई है तो आप देख सकते हैं। केवल दो इसका आंसर है, यानी जो कथन नंबर दो है आप इसको एक बार पढ़िए, ये चीज़ सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में डिटेल फॉर्म में जानते हैं। <clears throat> अब जो ग्लोबल रिसर्च ऑन एंटी जो एंटी माइक्रोबल ये जो रेसिस्टेंस है, report university of Oxford big data institute आई जो I H M E है इसके स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जारी की गई है, इसलिए विवरण एक गलत है। अब मृत्यु दर पश्चिमी उप सहारा अफ्रीका में सबसे अधिक थी, प्रति एक लाख में 27.3 मृत्यु, और ऑस्ट्रेलिया में सबसे कम प्रति एक लाख में छः पॉइंट पाँच में छः पॉइंट पाँच मृत्यु थी, इसलिए विवरण दो सही है। अब जो <clears throat> एस्चेरिचिया कोलाई है, इसके बाद स्टेफिलोकोकस ऑरियस है। जस्ट वन मिनट, ओके, और जो क्लेबसिएला न्यूमोनिया, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया और एंसिड्रोबैक्टर बायोमोनिया और ये जो स्यूडोमोनास एरुगिनोसा है, ये बीमारियों के नाम है। ये एक, ये 2019 में एएमआर से जुड़ी 3.57 मिलियन मौतों के लिए जिम्मेदार थे। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की ओर। हाल ही में आंध्र प्रदेश के जो नौपाड़ा दलदल में बड़े पैमाने पर ये मर, मरने वाले स्पॉट बिल पेलिकन निम्नलिखित में से किस कारण से हैं? तो इसका आंसर है नेमाटोड इन्फेस्टेशन, जो संक्रमण है इसके कारण है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दिसंबर से अब तक 150 से अधिक स्पॉट बिल पेलिकन ने संक्रमण का कारण दम तोड़ दिया। इस संक्रमण के कारण अब तक दक्षिण भारत में जो तेलिनापुरम आईबीए प्रजनन के लिए है, जो आईबीए भी चित्र सारस है, इसका भी प्रजनन आवास है, यहाँ पे भी ये शीतकालीन प्रवास है। कर्नाटक राज्य में विशेषज्ञ द्वारा किए गए अध्ययनों के अनुसार सूत्री क्रम संक्रमण एक प्रजाति से दूसरी प्रजाति में नहीं फैलेगा, यानी ये फैलने वाला जीवाणु नहीं है। अब जो स्पॉट बिल्ड पेलिकन है, ये जल निकाय और दलदलों से बड़ी मछलियों का शिकार करने से में सक्षम है। इस प्रकार ये संक्रमण की चपेट में है। अब हजारों स्पॉट बिल पेलिकन और कुछ सौ चित्र सारस जो, जो साइबेरिया क्षेत्र से तेलनी जो तेलिनीपुरम आईबीए में प्रजनन के लिए पलायन करते हैं। इनमें से अधिकांश जो अधिकांश घर वापस जाने के बजाय यहाँ रहना पसंद करते हैं। तो ये यूपीएससी वाले और बैंकिंग वाले बच्चों के लिए स्पेशल डोज है एक तरह से देखा जाए तो, और जितने भी बच्चे बाकी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये स्पेशल डोज है। मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ कि आप बार बार ये ना देखें कि मैंने यहाँ पे यूपीएससी स्पेशल डोज लिख रखा है तो आप ये सोचें कि सिर्फ यूपीएससी वाले बच्चों के लिए नहीं, ये यूपीएससी वाले बच्चों के लिए नहीं है, हर एक बच्चे के लिए। बस यूपीएससी वाले बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पर आप अगर इसे एक बार देख लेंगे तो इसमें से जो क्वेश्चन आएंगे आपको ये दिमाग में रहेगा और आप आंसर आराम से दे देंगे। अब इसमें पूछा है कि अब एक के आकार की आर्थिक पुनर्प्राप्ति जो है ये क्या है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर 1, एक आर्थिक सुधार जो तब होता है जब मंदी के बाद अर्थव्यवस्था के विभिन्न हिस्से अलग अलग दरों, समय या परिमाण में ठीक हो जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, एल आकार की पुनर्प्राप्ति के बारे में जानते हैं। सबसे खराब स्थिति या प्रतिनिधित्व करता है ये। यहाँ अर्थव्यवस्था कई वर्षों के बाद भी अपनी जीडीपी से फिर हासिल करने में विफल रहती है। यू आकार की पुनर्प्राप्ति में, जिसे नाइके जो शवोस होता है पुनर्प्राप्ति के रूप में भी वर्णित किया गया है। अर्थव्यवस्था से गिरावट के बाद एक महत्वपूर्ण अवधि के लिए ठहराव अनुभव होता है। ये वी आकार की पुनर्प्राप्ति सबसे अच्छी स्थिति है। यहाँ जहाँ जो अर्थव्यवस्था होती है एक साल के भी कम समय में अपने पूर्व मंदी के स्तर पर वापस जाने के लिए तेज गिरावट के तुरंत बाद वापस पुनर्प्राप्त कर दिया जाता है। Question number 10, last question, Kerala के शोधकर्ताओं द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी कवक जो है की दो नई प्रजातियों की पहचान की गई है जो नारियल के तने के सड़ने से जुड़ी हैं? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर 1 गणोडर्मा।
केरेलेंस और जी जो ये सीडोलप लांटेम्स है, हालांकि मैं नाम नहीं बोल पा रहा हूँ क्योंकि नाम ही कुछ ऐसा है, पर आप चिंता मत करिए, आपको फुल जानकारी दी जाएगी। उन्होंने दो कवक प्रजातियों को भी जिन जो जिन प्रारूपीकरण किया है, जिनका नाम गोंडर्मा केरेलेंस और जी स्टोपेट ये जो स्यूडो एल नॉन टेम है, और अनुषिक जो बायोमार्कर है इसकी भी पहचान करी गई है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। बाकी जो ये ये जो है मैं आपको इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम ग्रुप में, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है वीडियो की। और इस जो क्या बोलते हैं जो चैनल है आप इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको ऐसे जो यूपीएससी के स्पेशल डोज है बैंकिंग रिलेटेड, यूपीएससी रिलेटेड, तो आपको मिलते रहेंगे। हालांकि मुझे थोड़ा टाइम लगेगा कि ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इकट्ठा करने में, लेकिन आप चिंता मत करिए, आप जुड़े रहिए इस पर। मैं आपके लिए एक या दो दिन या फिर तीन दिन बाद हमेशा ऐसे लाता रहूँगा। मुश्किल से चार दिन लगेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उसके डिटेल जोड़ने में बहुत टाइम लग जाता है, तो आप उसकी चिंता ना करें। तब तक के लिए thanks for watching, like and share करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए। ये वीडियो छः बजे लाइव तो हुई है और ये प्लेलिस्ट में ऐड हो जाएगी, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। और शेयर कर दीजिएगा जितने भी आपके यूपीएससी और बैंकिंग वाले दोस्त हैं, और एसएससी रेलवेज़ वाले भी दोस्त ज़रूर देखिएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप एक बार देख लेंगे तो आपको मिल जाएगा। उसका पीडीएफ आपको हम एक दो दिन बाद दे देंगे अपने टेलीग्राम ग्रुप पे ही। एक दो दिन बाद नहीं, ये जल्दी आ जाएगा क्योंकि आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो हम इस पर पूरी कोशिश करेंगे, मेहनत करेंगे कि आपको ये जल्दी मिल जाए। आ, कल तक तो आपको मिल ही जाएगा, कल सुबह तक या फिर आज रात में ही हम इसे प्रोवाइड कर देंगे। और इसका जो लिंक है आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। और आज सुबह की मैंने करंट अफेयर की वीडियो डाल दी है, तो जिन बच्चों ने नहीं देखी हो जाके देखिए, इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें भी आज सुबह के ही करंट अफेयर्स की क्वेश्चन थे। आज के कह रहा हूँ, मतलब जो मैं रोज़ कराता हूँ उनमें से ही मैंने लिया है। हालांकि यूपीएससी स्पेशल डोज थे, यूपीएससी से ज़्यादा रिलेटेड थे, जो क्वेश्चन पूछे जा सकते थे, मुझे ऐसा लगा। आप इसे पढ़ सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।